कुरोना वाइरस मामलों की संख्या के अनुसार भारत दुनिया का दूसरा सबसे प्रभावित देश बनने वाला है आज के आकडों के अनुसार 42,000 से जादा एक्टिव केस इंदिया में मौजूद है जिसमें मरने वालों की संख्या 71,000 से पा रही लेकिन राहत के बात ये है कि तेजी से ठीक होने वालों की संख्या भी बढ़ रही है केंद्र सरकार के आकडों के अनुसार पिछले 24 घंटों में 90,000 से जादा नए मामले दर्श किये गए हैं भारत में पिछले कुछ हफ्तों से डेली 80,000 से जादा नए मामले सामने आ रही है देश में कुछ प्रमुक राज्यों का यू रहा हाल महराश्ट में 9,7,212 केस अक्टिव आंद्रप्रदेश में 4,98,125 केस तमिलनाडू में 4,63,480 मामले देश की राजधानी दिल्ली में 1,91,449 के मामले उत्तप्रदेश में 2,66,283 कुरोना संक्रमित अगर यही हाल रहा तो भारत कुरोना केसिस के मामलों में ब्राजील को पीछे छोड़ कर दूसरा स्थान हासिल कर लेगा देश और दुनिया से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहे हिन भारत खबरों में बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और यह बैल आइकन जरूर तबाए